नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और आपका स्वागत करता हूं लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में। दोस्तों, मौजूदा वक्त में व्यस्त व तनाव से भरी जीवन शैली के कारण लोग कम उम्र में ही कई रोगों का शिकार हो जाते हैं, जिसमें नसों में ब्लॉकेज की तेजी से बढ़ती हुई हेल्थ प्रॉब्लम एक मुख्य प्रॉब्लम है। यही कारण है कि भारत में बहुत तेजी से यंग एज में भी दिल के दौरे और स्ट्रोक जैसी प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही हैं। आपके परिवार में किसी को भी नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है, नसों में दर्द रहता है, नसों की कमजोरी की समस्या है, नसों में खिंचाव रहता है, या फिर अगर आपके शरीर में नसें सक्रिय हो चुकी हैं, शरीर में कहीं भी नसों की रुकावट है, तो आज जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ उससे सारी समस्याएं पूरी तरह दूर हो जाएंगी और आपकी नसों की ब्लॉकेज पूरी तरह खुल जाएगी। दोस्तों, आज के टाइम में नसों में खिंचाव, ऐंठन, ब्लॉकेज होना बहुत आम सी बात हो चुकी है, क्योंकि आजकल लोगों का खान पान और जीवन शैली बहुत बदल चुकी है। लोग फास्ट फूड और मैदे वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, लेट सोते हैं, योग एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते, जिसके कारण एक एक करके बीमारियां इस शरीर को अपना घर बनाती जाती हैं। ऐसे में आज की जानकारी ayurveda की सबसे प्रसिद्ध किताब अष्टांग हृदयम और चरक संहिता के आधार पर मैं आपके लिए लाया हूं। इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए ताकि आपको भी नसों की ब्लॉकेज और नसों की हर तरह की प्रॉब्लम का ये आसान इलाज का पता लग सके। अगर आप भी घर पर इसका इलाज करना चाहते हैं तो ये बहुत ही साधारण चीज़ है और बिना साइड इफेक्ट के आप अपनी नसों की कमजोरी को, नसों की दिक्कत को, नसों का दर्द होना, खिंचाव होना, ब्लॉकेज की समस्या को दूर कर सकते हैं। ये चीज़ बहुत ही साधारण है, आपके शरीर में एक एक नस को ताकत दे देगी, भयंकर से भयंकर तकलीफ को दूर कर देगी। आप बिना दवाई के चल फिर सकेंगे। जो इंसान चलने में बहुत ऐसा महसूस करता है, इस चीज़ का सेवन करके अपने नॉर्मल काम करना शुरू कर देगा। एक बात हमेशा याद रखिए कि अगर किसी भी इंसान के अंदर सबसे पहली चीज़ ओमेगा थ्री फैटी एसिड और दूसरी चीज़ विटामिन बी ट्वेल्व, इन दोनों चीज़ों की कमी हो जाती है तो नसें बहुत कमज़ोर पड़ जाती हैं, क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व और ओमेगा थ्री फैटी एसिड हमारी नसों के ऊपर एक कवरिंग, एक सुरक्षा कवच की तरह काम करता है। अगर इन दोनों चीज़ों की कमी हो जाए तो नसें कहीं से भी मुड़ जाती हैं, कहीं से भी ब्लॉकेज आ जाती है, दर्द, ऐंठन, खिंचाव महसूस करती हैं। आप रात को क्या करिए कि दो वॉलनट यानी अखरोट भिगो दीजिए, सुबह वो भीग जाएंगे तो उनको नाश्ते में एक चम्मच शहद के साथ चबा चबा कर खा लीजिए। ये अखरोट और शहद का एक साथ सेवन करना नसों को ताकत देता है, नसों की कमजोरी को दूर करता है। इसको आप अपने नाश्ते में डेली खाइए तो आपको जीवन भर कभी भी नसों की कमजोरी, नसों की ब्लॉकेज, नसों में खिंचाव, जकड़न और ऐंठन की प्रॉब्लम नहीं होगी। जिनको नसों की किसी भी तरह की प्रॉब्लम रहती है उनको अलसी का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके लिए डेली रात को एक चम्मच अलसी भिगो दीजिए और डेली सुबह नाश्ते में ये भीगी हुई अलसी खाइए। ये हमारे अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड की कमी को बहुत जल्दी पूरी कर देती है। तो जब हमारी बॉडी को ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में मिलता है तो फिर नसों की किसी भी तरह की प्रॉब्लम पूरी लाइफ में कभी नहीं होती है। विटामिन बी ट्वेल्व एक ऐसा विटामिन है जो कि नसों को ताकत देता है, नसों की ऐंठन, कमजोरी इनको दूर कर देता है। और इसके लिए एक बहुत अच्छी, बहुत सस्ती चीज है सफेद पेठा। यह सफेद पेठा वही पेठा है, वही सब्जी है जिससे हमारे देश की सबसे फेमस मिठाई आगरे का पेठा बनता है। इस सफ़ेद पेठे का आपको करना क्या है कि इसे धोकर इस तरह से काट लीजिए। जब आप इसको काटेंगे तो देखेंगे कि इसके अंदर थोड़े बीज होते हैं। ये बीज आपको हटा देने हैं। बहुत आसान है, जैसे आप पीला वाला कद्दू या पेठा काटते हैं और बीज हटाते हैं, बिल्कुल उसी तरह इस सफ़ेद पेठे को काट कर इसके बीज हटाने हैं। फिर इसका बाहर का छिलका छील कर हटा देना है। ये देखिए, इस तरह आप इसका छिलका हटा दीजिए। अब हमारे पास जो सफ़ेद पेठा है, इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। ये भी एकदम आसान काम है। अब करीब एक कटोरी सफ़ेद पेठा मिक्सी के जार में डालेंगे और साथ में आधा गिलास पानी डालेंगे और फिर इसको अच्छी तरह ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद अब आपको क्या करना है कि इसको एक चलनी से छान लेंगे, जिससे हमको सफ़ेद पेठे का जूस मिल जाएगा। ये देखिए, कितनी आसानी से सफ़ेद पेठे का जूस निकल गया है। आपको इसमें और कुछ मिक्स नहीं करना है, एकदम सादा ही पीना है। सफ़ेद पेठा का जूस अगर आप रोज़ाना पीते हैं तो ये एक ताकत का खजाना है। लोगों को इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर किसी भी इंसान की नसों में बहुत खिंचाव, बहुत ऐंठन, बहुत दर्द रहता है, उनको चलने फिरने में मुश्किल महसूस होती है, अपने रोज के काम करने में तकलीफ होती है, तो सफ़ेद पेठे का जूस पीना शुरू कर दीजिए। दोस्तों, सफ़ेद पेठे में बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन बी सिक्स और विटामिन बी बारह होता है, जो नसों को ताकत देने का काम करता है, उनकी कमजोरी को दूर करता है। आप डेली दिन में किसी भी टाइम इसका एक गिलास जूस पीना शुरू कर दीजिए। अगर आपकी पिंडलियों में दर्द हो रहा है, मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, तो हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। इस जूस के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम होता है। अगर आपकी बॉडी में कहीं भी जोड़ों में या हड्डियों में दर्द हो रहा है तो ये उसको भी दूर कर देगा। सफ़ेद पेठे के इस जूस के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन सी और विटामिन ए भी होता है। इसलिए अगर आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है तो सफ़ेद पेठे को डेली यूज करने से आपकी आंखों की रोशनी भी बढ़ेगी। अगर किसी की बॉडी में आयरन की कमी है, खून की कमी है, अगर चेहरे पर ग्लो खत्म हो रहा है, अगर आपका वजन बढ़ रहा है, तो सफ़ेद पेठा सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। आप डेली सफ़ेद पेठे का जूस पीजिए। इसमें विटामिन डी भी बहुत अच्छी मात्रा में होता है। खास बात यह है कि किसी और सब्जी या फल के अंदर इतना विटामिन डी नहीं मिलता जितना कि सफ़ेद पेठे में मिलता है। और तो और इसमें न केवल विटामिन डी होता है, बल्कि इसके अलावा इसमें कॉपर, आयरन और फास्फोरस भी होता है, जो हमारी हड्डियों के लिए बहुत जरूरी है। इसलिए जो लोग सफ़ेद पेठा अपनी डेली डाइट में शामिल कर लेते हैं, उनकी हड्डियां इतनी मजबूत रहती हैं कि बुढ़ापे तक भी उनको कभी चलने फिरने में, उठने बैठने में तकलीफ नहीं आती और उनके घुटनों की ग्रीस भी कभी खत्म नहीं होती। सफ़ेद पेठे के जूस के अंदर कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन भी होता है। सफ़ेद पेठे के अंदर vitamin B two, vitamin B six, vitamin C, vitamin E और बीटा कैरोटीन भरपूर मात्रा में होते हैं। शायद आपको पता होगा कि विटामिन बी सिक्स जो है वो हमारे नर्व सिस्टम के लिए, हमारी नसों को सही से चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा विटामिन सी जो है वो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। विटामिन ई जो है वो हमारी स्किन पर ग्लो लाता है और इसके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है वो नसों को बनाने का काम करता है। इसके अलावा ये हमारे लीवर और किडनी के लिए बहुत फायदेमंद है।
सफ़ेद पेठे का जूस रोजाना अगर दिन में एक बार पिया जाए तो किसी भी इंसान को लीवर या किडनी से संबंधित कोई भी समस्या हो ही नहीं सकती। खून की कमी और शरीर की कमजोरी को दूर करने के लिए सफ़ेद पेठे का जूस रोजाना पीना चाहिए। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर रहता है, शरीर में खून की कमी रहती है, बहुत ज़्यादा कमजोरी या आलस रहता है और अगर आप दिल के रोगों से बचे रहना चाहते हैं तो रोजाना आपको सफ़ेद पेठे का एक गिलास जूस जरूर पीना चाहिए। सफ़ेद पेठे के जूस से नसें साफ होती हैं, यानी कि शरीर से बुरा कोलेस्ट्रॉल जिसे एलडीएल कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है वो दूर होता है और इसकी दूसरी तरफ एचडीएल कोलेस्ट्रॉल जिसे एक गुड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है वो शरीर में बढ़ता है। इस जूस के अंदर अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारी नसों की ब्लॉकेज को खोल देते हैं, साफ कर देते हैं, उनके अंदर का जो कचरा होता है उसको भी दूर कर देते हैं और पूरी बॉडी के खून की सफाई कर देते हैं। तो दोस्तों, आप सफ़ेद पेठा यूज़ कीजिए और बिना किसी दवा के ही अपनी पूरी फैमिली को बहुत ही आसानी से हेल्दी रखिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे और health tips देखते रहने के लिए मेरे चैनल Sachin Goyal को सब्सक्राइब कीजिए।